दोस्तों, वेदिक मैथमेटिक्स के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसी ट्रिक्स लेकर आया हूँ जिनको देखने के बाद आपको कभी भी numbers के squares को रटने की जरूरत बिलकुल नहीं पड़ेगी आप देखते ही numbers के square निकाल देंगे दोस्तों हमारी पहली जो trick है वो उन numbers के लिए है जो 50 के आसपास है चाहें वो number 50 से कम हो या ज़्यादा हो उन दोनों के लिए ही यह trick काम करेगी जैसे मान लीजिए हमें 46 का square निकालना है तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने दिमाग में एक number को रखिए 25 उसको आप side में लिख दीजिए दोस्तों अब आप बताए 46 50 से कितना कम होता है तो आप कहेंगे 4 कम है तो मैं क्या करूंगा इस 25 में से 4 को माइनस करा दूंगा तो कितना आएगा 21 और इस 21 के आगे मैं 4 के square को भी लिख दूंगा 4 का square क्यों लिख रहे है क्योंकि 46 50 से 4 कम है तो मेरा answer आएगा 2116 और दोस्तों यही होता है 46 का square अब चलिए दोस्तों मैं आपको ऐसे example बताता हूँ जो कि 50 से बढ़े है जैसे मान लीजिए इस बार हमें 53 का square निकालना है तो हमने देखा कि 53 50 से 3 जादा है तो इस बार मैं क्या करूंगा मैं 25 में 3 को add कर दूंगा पिछली बार हमने minus किया था क्योंकि वो सारे number 50 से कम थे ये number 50 से जादा है इसलिए हम 25 में add कर रहे हैं बस केवल यही difference 25 प्लस 3 आएगा 28 और इसके आगे हम 3 के square को लिक देंगे अब 3 का square होता है 9 जो कि single digit number है तो मैं 9 के आगे एक 0 लगा कर यहां पर लिक दूंगा और हमारा answer आ जाएगा 2, 8, 0, 9 और दोस्तों यही होता है 50 थरीका square मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को हमारी trick बहुत ही जादा पसंद आई है Thank you for watching